Hey guys welcome back to my channel car Wali Baat. मेरा नाम है अंश। तो आज हम बात करने वाले हैं Toyota yaris hatchback के बारे में जो INDIA में टेस्टिंग के दौरान देखी गई है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो एक toyota yaris का एक हैचबैक वेरिएंट, मतलब एक हैचबैक वर्जन जो है दिल्ली में टेस्टिंग के दौरान देखा गया है। काफ़ी ज़्यादा उसे कैमोफ्लेज कर रखा, मतलब इतना नहीं कि वो पहचान में नहीं आए, बट इतना कर रखा है कि जिसमें उसका लोगो हाइड कर दिया और थोड़ा सा जो उसकी बॉडी पार्ट्स को जो है हाइड कर दिया। और हम सभी को पता है टोयोटा जो है अपनी yaris को जो है INDIA में से डिसकंटिन्यू करने वाले हैं। क्यों? क्योंकि उसकी पुअर सेल्स के कारण। और उसकी जगह जो है एक टोयोटा बेल्टा आने वाली है, या फिर उसे कह सकते हैं, हम उसे yaris भी कह सकते हैं, जो एक्चुअली सियाज बेस्ड होने वाली है, वो एक्चुअली सियाज ही होगी, जो मारुति सुजुकी और टोयोटा का जॉइंट वेंचर ब्रांड होगा, उसकी जो एक सियाज आएगी जो एक्चुअली टोयोटा का लोगो लगा हुआ आएगा जिनमें। और हम सभी को तो पता ही है क्योंकि इनकी ग्लांजा, विटारा, वो अर्बन क्रूजर, ये दो गाड़ी जो है बलेनो और विटारा ब्रेजा पर बेस है, हम सभी को पता है। तो चलिए बात करते हैं गाड़ी के बारे में जो toyota yaris hatchback है। अगर हम फ्रंट एंड से देखें तो काफ़ी ज़्यादा जो है थोड़ी सी स्पोर्टियर देखने में लग रही है। और actually this is a base model, ये बेस मॉडल गाड़ी है, आपको दिख रहा है इसमें प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स, बट जो इसका टॉप एंड वेरिएंट आएगा आपको जो इसमें एलईडी हेडलैम्प्स का जो इस पर सेटअप देखने को मिलेगा विद डीआरएल, जो काफ़ी ज़्यादा जो है इसे स्पोर्टी लुक देता है, एक स्पोर्टी हैचबैक का लुक देता है। फ्रंट से आपको LED headlamps with DRL setup देखने को मिलेगा। आपको जो इसकी ग्रिल जो है आपको सेमी सर्कल इस मिलेगी, मतलब थोड़ी सी इसकी बात करें ग्रिल तो आपको जो होगी आपको नीचे जो है एक यूँ राउंड शेप का आपको देखने का मिलेगा डिज़ाइन, जो काफ़ी मुझे ज़्यादा अच्छा लगा। और आपको जो है फॉग लैम्प्स तो नीचे की तरफ मिल ही रहे हैं बम्पर पे। अगर बात करें हम गाड़ी के साइड व्यू के बारे में, तो साइड व्यू से गाड़ी जो है काफ़ी ज़्यादा कॉम्पैक्ट एंड स्पोर्टी लगती है देखने में। साइज़ में थोड़ी छोटी लग रही है, लेकिन उसमें जो एक स्पोर्टी फील आ रहा है गाड़ी में। इसमें डुअल टोन कलर डिज़ाइन रहने वाला है। इसमें जो है auto fold ORVMs with integrated side indicators आपको देखने को मिलने वाले हैं। और बात करें इसके एलॉय व्हील्स के बारे में, तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आपको 15 टू 16 इंच के जो है एलॉय व्हील्स देखने को मिले, डुअल टोन डायमंड कट वाले इंडियन स्पेक्स के हिसाब से। और बाकी जो इसका ओवरऑल डिज़ाइन देखा जाए वही स्पोर्टी एंड कॉम्पैक्ट है, जो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है देखने में। और बात करें अगर हम रियर एंड से, तो रियर एंड से देखें तो ये काफ़ी ज़्यादा जो है एक मतलब स्पोर्टी दे रहा है जो डिज़ाइन जिसका, क्योंकि ये स्पोर्टी है। इसका एक जी आर वर्जन भी आता है, क्योंकि जो अराउंड 200 प्लस हॉर्स पावर निकालता है वो उसे भी जो है INDIA में देखा गया है, लेकिन जो वो है एक प्राइवेट इंपोर्ट है मेरे हिसाब से। लेकिन बाकी जो इस गाड़ी का पीछे से डिज़ाइन देखें तो काफ़ी ज़्यादा जो इसका अच्छा लग रहा है आपको, जो इसके हेड लैम्प्स उसके बीच में आपको एक ब्लैक रंग की फिनिशिंग देखने को मिल रही है, जिसे हम कह सकते हैं थोड़ा स्मोकी स्टाइल में। और बाकी देखा जाए इसमें एलईडी, आपको वही आपको इसका एलईडी टेल लैम्प्स देखने को मिला है, क्योंकि एलईडी जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि वो ज़्यादा ब्राइटर रहता है, ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग रहता है एज़ कंपेयर टू हेलोजन्स। और आपको पीछे देखा जाए तो इसमें आपको पीछे एक rear view camera with sensors देखने को मिलेंगे। और वैसे मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आपको फ्रंट में भी देखने को मिले, फ्रंट पार्किंग सेंसर्स भी देखने को मिले, या फिर आपको कह सकते हैं पूरा 360 सेटअप। बट मुझे नहीं लग रहा क्योंकि इंडियन स्पेक्स में जो है थोड़ा सा कॉस्ट कटिंग रहे, क्या पता, तो इसलिए हो सकता है कि आपको ना मिले। और बात करें हम इंजन स्पेक्स के बारे में, तो जो फॉरेन मार्केट है उसमें जो है आपको तीन टाइप्स के पावर टेरेंस देखने को मिलते हैं। बात कर पावर ट्रेन्स देखने को मिलते हैं, जैसे बात करें एक वन लीटर का इंजन मिलता है विथ फाइव स्पीड मैनुअल, आपको मिलता है वन पॉइंट फाइव लीटर का six speed C V T automatic, फिर आपको मिलता है इसमें वन पॉइंट फाइव लीटर का विथ हाइब्रिड टेक्नोलॉजी। जो हाइब्रिड वाला वेरिएंट है वो अब वो हंड्रेड प्लस बी एच पी निकालता है। बट मुझे लग रहा है जब INDIA में जब ये लॉन्च होगी तो कंपनी जो है टोयोटा वो शायद ही जो है मारुति सुजुकी का इंजन दे दे। क्यों? क्योंकि थोड़ा सा कॉस्ट कटिंग करने को। तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि शायद दो इंजन में से कोई एक आ सकता है। एक है 1.2 लीटर का फोर सिलेंडर पेट्रोल इंजन जो प्रोड्यूस करता है अराउंड 101 B H, eighty one B H P at one thirteen N M of torque. ये इंजन जो है बलेनो में भी यूज़ हुआ हुआ है, तो मुझे लग रहा है कि शायद बलेनो वाला इंजन आ रहा है क्योंकि ये भी एक कॉम्पैक्ट हैचबैक है। और बात करें दूसरे इंजन के बारे में, तो दूसरा इंजन एक्सपेक्ट कर रहा हूँ वो है 1.5 लीटर का फोर सिलेंडर पेट्रोल इंजन जो प्रोड्यूस करता है about 103 B H P at 138 N M of torque. ये इंजन जो है काफ़ी ज़्यादा वेरिएंट्स में यूज़ हुआ है, जैसे बात करें Brezza, Ertiga, XL six, S Cross, Ciaz. But मुझे जनरली लग रहा है कि 1.5 लीटर का आ सकता है क्योंकि जो है ये एक स्पोर्ट्स हैचबैक है, ये थोड़ी हॉट एंड स्पोर्ट्स हैचबैक जिसे कह सकते हैं, हॉट हैचबैक, हॉट हैच जिसे हम कह सकते हैं थोड़ी सी अलग भाषा में। तो ये वो गाड़ी है, तो मुझे लग रहा है कि इसमें 1.5 लीटर का ही इंजन है या फिर जो है इसके फॉरेन इंजन्स भी आ सकते हैं जो मैंने आपको बताए हैं। और बात करें हम इंटीरियर के बारे में, तो जो इसकी आपको पिक्स आ रही है मैं सब इंटरनेट से दिखा रहा हूँ जो एक्चुअली आई हुई है। तो इसके जो इंटीरियर जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा, जैसे इसमें आपको ब्लैक थीम मिल रही है, आपको एक इंफोटेनमेंट डिस्प्ले मिल रहा है अबाउट सेवन टू एट इंच का, जिसमें आपको Android Auto and Apple CarPlay support देखने को मिलने वाला है। आपको इसमें ऑटो क्लाइमेट कंट्रोल देखने को मिलेगा, आपको इसमें स्टीयरिंग माउंटेन कंट्रोल मिलेगा विद क्रूज कंट्रोल। आपको इस, इस प्राइस में आराम से क्रूज कंट्रोल मिलना चाहिए। आपको इसमें थ्री फेस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलने वाला है। थ्री फेस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मतलब एक फेस, दो, तीन, आपको पूरा क्लस्टर ऐसे देखने को मिलने वाला है। आपको इसमें ऑक्स, यूएसबी, टेल वाट का चार्जिंग सॉकेट देखने को मिल सकता है। आपको इसमें आर्मरेस्ट तो मिलेगा ही मिलेगा आपको फ्रंट एंड रियर में। और बात करें अगर रियर केबिन के बारे में, तो इसमें भी मैंने आपको वही बात बताई, इसमें आपको आर्मरेस्ट मिल रहा है। आपको जो इसमें पीछे में भी एसी वेंट्स मिले, वैसे मुझे मेरे हिसाब से लग रहा है कि आपको शायद ना ही मिले, बट हो सकता है कि इंडियन स्पेक्स में जो है आपको एसी भी प्रोवाइड करा दे। और आपको ऑल पावर विंडोज़ देखने को मिलती है। और ज़्यादा कुछ है नहीं मुझे इंटीरियर्स के बारे में बताने में। अब बात करूँ सेफ्टी के बारे में, तो इस गाड़ी का जो है क्रैश टेस्ट हो चुका है। यूरो एन ने इसका क्रैश टेस्ट करा था, जिसमें जो है इसने फाइव स्टार रेटिंग करे। बट मुझे लग रहा है कि इंडियन वेरिएंट में आपको थोड़ा सा सेफ्टी फीचर, थोड़े कॉस्ट कटिंग देखने को मिल सकते हैं, तो शायद इससे तो है थोड़ी सी सेफ्टी में भी असर पड़े। अराउंड थ्री टू फोर स्टार ये स्कोर कर अगर इंडियन वेरिएंट की बात करूँ तो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इसमें आपको मल्टीपल एयरबैग्स कह सकते हैं, बट मुझे लग नहीं रहा कि इसमें मल्टीपल एयरबैग्स मिल सकते हैं। शायद आपको इसमें जो है टू एयरबैग्स देखने को मिल सकते हैं, आपको A B S plus E B D देखने को मिल सकता है। बात करें इसमें rear parking camera with sensors, traction control, emergency brake, hazard lamps जैसे फीचर्स मिल सकते हैं। व्हीकल व्हीकल स्टेबिलिटी कंट्रोल, आपको ऑटो हेडलैम्प्स देखने को फीचर्स मिल सकता है, आपको हिल स्टार्ट असिस्ट कंट्रोल भी देखने को मिल सकते हैं और बाकी एसेट्रा फीचर्स। और बात करें हम इस गाड़ी के लॉन्च के बारे में, तो लॉन्च मुझे लग रहा है कि ये गाड़ी इंडियन रोड्स पर अभी स्टार्ट हुई है, तो यानी अभी कह सकते हैं थोड़ा सा टाइम लग सकता है, शायद अराउंड आठ महीना, नौ महीना या एक साल तक लगा दे कंपनी टेस्टिंग में। तो इसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि या तो इसका 2022 में डेब्यू हो जाए, अगले साल तो 2022 में ऑटो एक्सपो होगा उसमें जो इसका डेब्यू हो जाए, या फिर अगर नहीं हुआ तो हम कह सकते हैं कि 2022 के मिड तक जो है ये INDIA में लॉन्च हो जाए, क्योंकि अभी स्टार्ट हुई है तो थोड़ा टाइम लगे। इसे इंडियन रोड पर टेस्ट करेंगे अलग अलग जगह कि ये इंडियन रोड्स के मुताबिक इसमें मॉडिफिकेशन भी करेंगे, पावर भी चेक करेंगे, इंडियन रोड के हिसाब से पावर सही है, ग्राउंड क्लियरेंस, बहुत सारी चीज़ें होती है टेस्ट करने को, एक एक चीज़ जो है बारीकी टेस्ट करके जब लॉन्च होती है गाड़ी। तो अब बात करते हैं प्राइस के बारे में, जो इसकी मेन चीज़ है प्राइस। तो जिसका प्राइस मुझे लग रहा है कि जिसमें जो आपको भर भर के फीचर्स मिलने वाले हैं, स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स हैच रह सकती है, तो मेरे हिसाब से जो प्राइस रहने वाला है वो around seven lakhs to twelve lakhs ex showroom. तो ये प्राइस जो है थोड़ा सा ऊपर भी जा सकता है, नीचे भी जा सकता है, वो कंपनी पे डिपेंड है, वो हम नहीं कह सकते। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को Like कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, comment कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मुझे instagram में फॉलो कीजिए एट द रेट Car Wali Baat, जिसमें बहुत अच्छे पोस्ट डालता हूँ। आपको कोई कार रिलेटेड डाउट है तो comment कर दीजिए, instagram में डीएम कर दीजिए, नहीं तो मैंने अपनी एक आईडी दे रखी है contact.carwalibaat@gmail.com, आप मुझे जो इस पर मेल कर सकते हो। तो बस आज के लिए इतना ही, तो चलिए बाय।